ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। शहर में चौदा जगहों को हॉटस्पॉट बनाने का फैसला क्या सिर्फ अकलियती इलाकों को ही बनाया जा रहा है हॉटस्पॉट? यह सवाल हमारा नहीं है बल्कि अवाम की जानिब से किया जा रहा है। आखिर मखसूस इलाकों को ही क्यों हॉटस्पॉट बनाया जा रहा है? हासिल इत्तला के मुताबिक बेलगाम शहर के कुछ अखबारों ने इस खबर को शाया करते हुए दावा किया है कि पुलिस और बेलगाम कारपोरेशन की जानिब से यह फैसला लिया गया। जब तहकीक करने के बाद मालूम हुआ कि इस तरह की मीटिंग भी हुई है, उनका तबादले ख्याल हुआ है, मशवरा किया गया है कि मखसूस इलाकों को जहां से क्वारंटाइन किए गए हैं कई अफरादों को, ऐसे मोहल्लों को हॉटस्पॉट के तौर पर शनाख्त की जाए। कहा यह भी जा रहा है कि जिन इलाकों के अफरादों को क्वारंटाइन किया गया इन्हें हॉटस्पॉट में दाखिल किया गया। ITTEHAD NEWS ने हॉटस्पॉट इलाकों के कारपोरेटरों से गुफ्तगू फरमाई तो इन्होंने कहा कि क्वारंटाइन अफराद जिस इलाकों से है उन्हें हॉटस्पॉट के दायरे में लाया गया और अगर कोई क्वारंटाइन नहीं भी है तो बतौर एहतियात इसे लॉकडाउन के बाद हॉटस्पॉट करार दिया जाएगा। लेकिन जब से यह खबर फैली है अवाम में खासा डर देखा जा रहा है और सवाल किया जा रहा है कि ऐसे कई इलाके हैं जिसे हॉटस्पॉट की फहरिस्त में रखा गया है जबकि यहाँ से किसी भी अफराद को क्वारंटाइन नहीं किया गया है। कहा यह भी जा रहा है कि अगर तीन तारीख के बाद लॉकडाउन को धीमा कर दिया जाता है या हटा दिया जाता है तो रमज़ान होने की वजह से इन इलाकों में ज़्यादा भीड़ न हो, इसलिए भी कि अक्सर इलाके अकलियती तबके के हैं। ज़रूरी चीज़ों को मुहैया कराने के लिए हुकूमत ने यह भी एक प्लान किया है कि सौ घरों को एक वॉलंटियर बनाए जाएंगे जिनकी जिम्मेदारी होगी कि वो ज़रूरी चीज़ों को उन तक पहुंचाए। सवाल यह उठाया जा रहा है कि क्या लॉकडाउन के बाद मखसूस इलाकों पर पाबंदी क्या दुरुस्त है? क्या यह फैसला ज़रूरी था? क्या ज़रूरी रोज़मर्रा की चीज़ों को गरीबों तक पहुंचाया जाएगा या नहीं? अब इन अब इन तमाम सवालात के जवाब तो हुकूमत ही दे पाएगा। खैर, आइए देखते हैं कौन से वो इलाके हैं जिन्हें हॉटस्पॉट के दायरे में लाने की कोशिश की जा रही है या तो फिर फैसला लिया गया है। झटपट कॉलोनी अनगोल, आज़ाद नगर, कसई गली, कामत गली, शाहू नगर, आजम नगर, संगमेश्वर नगर, टेंगिनकर गली, शिवाजी नगर, वीरभद्र नगर, रुक्मिणी नगर, गैंगवाड़ी, वड्डरवाड़ी, रामनगर, तांबिटकर गली, गवड़ी गली, तिलकवाड़ी, ग्यारह नंबर मजगांव स्कूल के सामने, निजामुद्दीन चौक वड़गांव, कोतवाल गली, खंजर गली, बागवान गली, दरबार गली, जालगार गली, काकर गली, न्यू गांधीनगर, उज्जवल नगर, अमन नगर, मारुति नगर, तिरंगा कॉलोनी। ये थे तमाम इलाकों के नाम जिन्हें हॉटस्पॉट करार दिया जा रहा है। जैसे भी लॉकडाउन के बाद जिस तरह से हॉटस्पॉट इलाकों को जाहिर किया जाएगा, जहाँ पर भीड़ इकट्ठा ज़्यादा न हो, इसका एहतमाम करने के लिए और इसका ख्याल रखने के लिए हुकूमत की जानिब से कदम उठाया गया है, ऐसा इनका कहना है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।